महाराश्र विधान परिश्ट की इसनातक और शिक्षक सीटों के लिए चुनाव की घोशना हो गई है चुनाव आयोग द्वारा घोशित निर्ने के अनुसा मद्दान 30 जनवरी 2023 को होगा लिहासा मद्दान दो फर्वरी को होगी जिसके लिए नाकपुर निर्वाचन शेत्रम से महाराश्र राज्य शिक्षक परिश्ट के नागो गणार अधिकरत प्रत्याशी है जिने भाजपा बालत साहिब बांची शिफसेना और आर पी आये का सक्रिय समर्थन है ऐसा गणा द्वारा कहा गया है नागो गणार इससे पहले भी दो शिक्षक निर्वाचन के चुनाव लड़े और जीट चुके इस बार भी वे इस चुनाव की प्रत्याशी हैं इस चुनाव के बारे में बोलते वे गणार बोले कि इससे पहले भी मैंने शिक्षकों और शिक्षक के विश्यों को विधान परहिशत में रखे और उसे हल भी किया है ऐसा कहते हुए वे बोले पुरानी पैंशन योजना का विशे जानबूच कर निकाला जा रहा है आपको बता दें कि पुरानी पैंशन योजना बंद करने का काम इनके ही कारेकाल में ही किया गया है गिले 12 वर्ष मी सतत शिक्षकांचे आनी शिक्षणाचे विशे विधान परिशेतेत मानले आए और त्यात यसाश्यों सुद्धा धलूला है सतत काम करन शिक्षका प्रती समर्पीत भावने नी काम करन आनी प्रामानिक पने काम करन या अधारावर ही निवन्नुक लड़तो है और निश्य थी निवन्नुक जिंकेल मुठ्या मताचा फरकानी जिंकेल याची मला खत्री है मिर शिक्षक मद्दाराना एकच अपील करील की गईर समजावर काई गईर समझ करन आरे काम न करना रे आसतात तैंचा जोग काम करन आसारका चली निवन्नुक लेच्प लोकानी केला है आणि तेच आद आरोब करता था है, मी दोन अदर अक्रा पासुन, मुझे आमदार बनलो तेवाँ पासुन, जुनी पेंशन योदना लागू झाली पाई जे, या करता लड़तो आ है, आणि आमदार अला मिलनारी 40 अदर रुपे मैने ची पेंशन मी ना कर लिया है, महरास्ता अन्य मारगा नहीं, या विश्याला न्याय मिलन देनाचा प्रेत्न माजा सुरुआ है, ये फक्त भारत्य धन्ता पक्षने सांगितल असा नहीं, कॉंग्रेस, राष्टवादी आनी शिवसिने चा महाविकास आगाडी नहीं है सांगितल, माजा आनी प्राध्यापकनी सोले यांचा तारांकीत प्रश्णाचे उत्तरात, त्यावेचे उपमुख्य मंत्री, वित्त मंत्री अजी दाधा पवार, यानी विधान परिशदेत उत्तर दिल, की शिक्षक कर्म चारानना जुनी पेंचने उनना लागू केली जानार नहीं, आनी केली तर महारास्त दिवाय सागाडी चे उपमुख्य मंत्री आणी वित्त मंत्रीयाचे स्टेटमेंट, ते स्टेटमेंट थोड़ा फार फरकानी देवेंदर फंडी साबानी केली, पन त्यांचे मत परिवर्तन करनाचे काम, मी केला शिवाय रहनार नहीं, आनी मत परिवर्तन होईल, जुनी पेंचन योजना के संधर में बोलत वे गणार बोले की, मैं पुरानी पेंचन योजना के संधर में राज्य के उपमुख्य मंत्री देवेंदर फंडवीस का मत परिवर्तन करने का प्रियाद जरूर करूंगा, साथ ही उन्होंने शिक्षकों से अपील भी की है कि गलत फैमी के शिका